हेलो फ्रेंड्स, मैं R.B. Yadav स्वागत करते हैं आप सभी का इस नए वीडियो में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग हिंदी के कुछ ऐसे ऑब्जेक्टिव प्रश्न देखने वाले हैं जो आपके एग्जाम के लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। सो दोस्तों, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें, साथ ही वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दे, अपने दोस्तों में शेयर कर दे और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर दे ताकि कोई भी नया वीडियो हम लेकर के आवे तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों, चलते हैं पहला क्वेश्चन की तरफ। पहला जो क्वेश्चन है वो पूछ रहा है कि तू जिंदा है तो डॉट डॉट कविता के रचयिता कौन है। तो एक का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, यानी कि ख शंकर शैलेंद्र। इसके बाद जो दो नंबर क्वेश्चन है, दो नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है रमजान के कितने रोज के बाद ईद आती है। तो इसका सी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा, तीस रोज के बाद। तीन नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों, हीरा किससे बनता है। तो तीन का जो सही आंसर हो जाएगा वो सी हो जाएगा, यानी कि शीशा से। इसके बाद आपका चार नंबर क्वेश्चन है दोस्तों, चार नंबर क्वेश्चन पूछता बाल गोविंद भगत की उम्र क्या थी। तो चार का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो बी हो जाएगा, यानी कि साठ से ऊपर। इसके बाद पाँच नंबर क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा रहा है हुंडरू का जलप्रपात कहाँ है। तो पाँच का सही आंसर हो जाएगा दोस्तों ए, यानी कि छोटा नागपुर। छोटा नागपुर आपका झारखंड के अंदर है, ये आपको क्या करना है दोस्तों, याद रखना है। इसके बाद आपका छः नंबर जो क्वेश्चन है पूछ रहा है जहाँ चाह वहाँ डॉट डॉट। तो आप सभी जानते हैं कि जहाँ चाह वहाँ राह। तो छः का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा, राह। सात नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है अमृत का विलोम क्या होगा। अमृत का विलोम यानी कि उसका उल्टा बताना है। तो सात का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो क्या हो जाएगा, गरल हो जाएगा, डी। इसके बाद आपका जो आठ नंबर क्वेश्चन है, आठ नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि पति का पर्यायवाची शब्द है। तो पति का जो पर्यायवाची होता है, समानार्थक होता है दोस्तों, वो होता है स्वामी। तो यहाँ पर डी ऑप्शन बिल्कुल सही हो जाएगा। दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि अगर आप बिहार बोर्ड से संबंधित सभी न्यूज़ सबसे पहले पाना चाहते हैं तो आप हमारे news channel L G R news L G R news को ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि वहाँ पर हम लोग न्यूज़ से संबंधित सभी न्यूज़ आपको सबसे पहले देते हैं। तो इसको सब्सक्राइब कर ले ताकि बिहार बोर्ड से संबंधित सभी न्यूज़ आपको मिल सके। इसके बाद दोस्तों चलते हैं हम लोग नौ नंबर क्वेश्चन की तरफ। नौ नंबर क्वेश्चन का था बिहारी किस काल के श्रृंगारिक कवि हैं। तो नौ का जो सही आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, आधुनिक काल। इसके बाद दोस्तों चलते हैं दस नंबर क्वेश्चन की तरफ। दस नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है कि सिरचन को किन की बातों से ठेस लगी। तो दोस्तों यहाँ पर दस का जो सही आंसर हो जाएगा, तो यहाँ पर दोस्तों दस का जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, यानी कि मानू से। इसके बाद आपका ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों, ग्यारह नंबर क्वेश्चन पूछता मेरे अल्लाह बुराई से बचाना मुझको, नेक जो राह हो उस राह पे चलाना मुझको, दोहा किस कविता की है। यानी कि ये जो दोहा लिखा वो इस दो ये दोहा किस कविता का है वो आपको क्या करना है दोस्तों बताना है। ग्यारह का जो सही आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, बच्चे की दुआ। इसके बाद आपका जो बारह नंबर क्वेश्चन है पूछ रहा है ईर्ष्या तू न गई मेरे मन से के रचयिता कौन है। तो बारह का जो सही आंसर हो जाएगा दोस्तों वो ए हो जाएगा, यानी कि रामधारी सिंह दिनकर। रामधारी सिंह दिनकर के बारे में याद रखेंगे दोस्तों कि ये क्या अपने बिहार के ही हैं, सिमरिया जिला, सिमरिया गांव, बेगूसराय जिला। इसके बाद आपका तेरह नंबर क्वेश्चन जो है कहता कवि के अनुसार ईश्वर कहाँ निवास करते हैं। तो तेरह का जो सही आंसर हो जाएगा वो डी हो जाएगा, सच्चे हृदय में, सच्चे मन में आपका ईश्वर का वास होता है। चौदह नंबर क्वेश्चन पूछ रहा है दोस्तों, सूर्योदय का संधि विच्छेद है। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है दोस्तों चौदह का वो बिल्कुल ही सही हो जाएगा, सूर्य प्लस उदय। पंद्रह नंबर क्वेश्चन दोस्तों पूछ रहा है राजपुत्र में कौन सा समास है। तो दोस्तों आपका पंद्रह का जो सही आंसर हो जाएगा वो ए हो जाएगा, तत्पुरुष समास। चलिए दोस्तों आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही अपने दोस्तों में शेयर कर दीजिए। और अभी तक आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर दे, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर ले ताकि कोई भी नया वीडियो हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।